ये है brake master cylinder. Brake master cylinder में दो आउटलाइन लाइन होती है, कौन सी वाली लाइन का कनेक्शन आगे देना चाहिए, कौन सी का पीछे देना चाहिए, और अगर आप उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा। जो जिस पे एस लिखा रहता है वो होती है सेकेंडरी लाइन, और वहाँ पे जो ऑयल का प्रेशर होता है वो पहले होता है, तो पहले brake लगते हैं वहाँ पे। तो उस वाली लाइन का कनेक्शन आपको पीछे वाले टायर में देना चाहिए। जो पी होता है प्राइमरी चैम्बर होता है, वहाँ पे जो ऑयल का प्रेशर है वो बाद में आता है, मतलब वहाँ पे आप आगे वाले टायर में कनेक्शन देना चाहिए। अगर आप उल्टा कर देंगे तो पहले आपकी गाड़ी में आगे वाले टायर में brake लगेंगे फिर पीछे वाले में, तो इससे आपका टर्न पे अगर सडन brake लेते हैं तो गाड़ी का बैलेंस डिस्टर्ब हो सकता है। इसके बारे में अगर आप ज़्यादा डिटेल से जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाके आप लॉन्ग वीडियो देख सकते हैं।